हेलो दोस्त, आज फिर हाजिर है अगली क्लास के साथ। बहुत मेरे बायोलॉजी वाले क्लास पे कमेंट आ रहा था कि सर साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ का भी क्लास प्रॉपर वाइज स्टार्ट कीजिए। तो उसी को देखते हुए आज मैथ का फर्स्ट क्लास स्टार्ट किए हैं। अगर आप लोग का, आप लोग को अच्छा लगे कमेंट कीजिएगा, तो उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू किया जाएगा, क्लास कंटिन्यू लिया जाएगा। आज का हमारा टॉपिक है एलसीएम और एचसीएफ से संबंधित। एलसीएम और एचसीएफ से जितने भी तरह के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वो सब एक ही वीडियो में कोशिश किए हैं जो ख़त्म कर दिए। पहला टाइप है, जैसे इस टाइप का क्वेश्चन रहता है कि 40 किलोमीटर लंबे वृत्ताकार पथ पर तीन साइकिल सवार क्रमशः 15 किलोमीटर प्रति घंटा, 20 किलोमीटर प्रति घंटा और 25 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चक्कर लगाते हुए कम से कम कितने समय बाद उस बिंदु पर एक साथ पहुंचेंगे जहां से चलना शुरू किए हैं। तो इसको थोड़ा लंबा बनाने का कोशिश किए थे, लेकिन फिर उसको शॉर्ट कर दिए हैं। इस टाइप का क्वेश्चन जब भी मिले तो उसको क्या करना है, जैसे उसमें था 40 किलोमीटर, तो उसमें क्या करना है, सबसे पहला काम बस छोटा काम करना है, चालीस बटा पंद्रह उसको मिनट में चेंज कर दिए सिक्सटी से गुना करके, फिर चालीस बटा बीस सिक्सटी से गुना कर दिए, फिर चालीस बटा पच्चीस सिक्सटी से गुना कर दिए, तो हमारा जो आया एक सौ साठ, एक सौ बीस और नाइन्टी सिक्स छियानवे, तो उसका एलसीएम निकाल दिए, तो उससे हमारा 480 मिनट मेरा एलसीएम आ गया और उसमें 60 से भाग देके 8 घंटा उसका आंसर हो गया। तो ऐसा क्वेश्चन मिले तो देखने में लंबा लगा लेकिन एकदम नॉर्मल है, उसको बस मिनट में चेंज करके और उसका एलसीएम निकाल दिए। दूसरा क्वेश्चन है, तीन साइकिल सवार की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा, 12 किलोमीटर प्रति घंटा और 15 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो तीनों द्वारा चली गई कम से कम दूरी निकालें। तो कम से कम दूरी निकालना है तो इसमें कुछ नहीं करना है, 10, 12 और 15 किलोमीटर प्रति घंटा जो है इसको एलसीएम निकाल देना है, हमारा आंसर निकल जाएगा। तो चली गई कुल कम से कम दूरी कितनी, तो तीनों का एलसीएम निकाल दिया, 60 किलोमीटर आया, वो हमारा आंसर हो गया। उसके बाद अगला क्वेश्चन है जो कि अलग टाइप का है, सेकेंड टाइप देखिए, जिस इस तरह का भी एग्जाम में खूब पूछा जाता है। इसमें एच सी एफ है ग्यारह, एल सी एम छः सौ तिरानवे, एक संख्या सतहत्तर दिया हुआ है सेवेंटी सेवन, दूसरी संख्या निकालना है। तो इसके लिए कुछ नहीं करना है, इसका एक नॉर्मल फार्मूला लगाना है, L C M into H C F equal to पहली संख्या गुना दूसरी संख्या, उसी पे इसको डाल के सॉल्व कर दिए हैं तो दूसरी संख्या निकल गया नाइन्टी नाइन। सिंपल फार्मूला लगाना है, L C M into H C F equal to एक संख्या गुना दूसरी संख्या। टाइप थ्री देखते हैं, जो इसमें है three by seven, two by five और फाइव बाई फोर्टीन का एच सी एफ निकालना है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले तो इसमें भी नॉर्मल फार्मूला लगाना है, ऊपर वाला अंश होता है नीचे वाला हर, तो अंश का एच सी एफ निकालना है तो अंश का एच सी एफ निकाल देंगे और हर का एल सी एफ निकाल देंगे, तो उसका वही प्रोसेस किए हैं तो वन बाई सेवेंटी आंसर आ गया। उसके बाद अगला क्वेश्चन है three by seven, two by five, five by fourteen का इसमें एल सी एम निकालना है, तो नॉर्मल वही फार्मूला, अंश का एल सी एम हर का एच सी एफ, तो एच सी एफ और एल सी एम दोनों निकाल दिए तो हमारा उत्तर आया thirty by one equal to thirty.
उसके बाद अगला टाइप है टाइप फोर देखना है जी दो संख्याओं का एचसीएफ दिया हुआ है ट्वेंटी सेवन और दोनों संख्या का योगफल है दो वन टू वन सिक्स, दो सौ सोलह। तो इस प्रकार की संख्याओं के कितने और कौन कौन से जोड़े संभव है? तो इसमें कुछ नहीं करना है। एच सी एफ सत्ताईस है तो दोनों संख्या सत्ताईस ए और सत्ताईस बी मान लिए हैं। फिर दो योगफल दो सौ सोलह, दोनों को जोड़ दिए दो सौ सोलह तो ए प्लस बी आ गया आठ। तो संख्या का जोड़ा देखना है जिसका योगफल आठ है, तो हमको मिला मिला एक एक सात दो छः तीन पाँच और चार चार का जोड़ा। इसमें क्या करना है, जो अब इसमें चारों जोड़ा में देखना है जो किसका एच सी एफ एक होगा, तो इसमें हमको दो जोड़ा मिला, एक सात का एच सी एफ एक होगा और तीन पाँच का एच सी एफ एक होगा, एकदम नॉर्मल है। दो जोड़ा मिला तो एक सात तीन पाँच, तो पहली संख्या हो गया सत्ताईस इंटू वन और सत्ताईस गुना सात, सत्ताईस और एक सौ नवासी, और दूसरी संख्या सत्ताईस गुना तीन गुना और दूसरा हो गया सत्ताईस गुना पाँच, मतलब इक्यासी और एक सौ पैंतीस। तो इस तरह का क्वेश्चन मिले तो एकदम घबराना नहीं है, बस यही करना है। एच सी एफ आया ट्वेंटी सेवन तो वही twenty seven A twenty seven twenty seven B मान के योगफल दो सौ सोलह, तो दोनों को जोड़ के हमको ए प्लस बी आठ निकल गया। फिर योगफल देखना है किसका किसका योगफल आठ आएगा, तो वो कर लिए। उसके बाद उसके बाद एच सी दोनों जो भी हमको चार गो पेयर मिला, इसमें देखना है जो किसका किसका एच सी एफ एक आता है, तो एक सात तीन पाँच आया। एकदम इस तरह से देखिएगा, आराम से कॉपी पे बनाइएगा, एकदम सही से बन जाएगा। जो भी दिक्कत हो, कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आए तो उसको कमेंट कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में उससे रिलेटेड उस टाइप का क्वेश्चन जरूर हम आपको उपलब्ध करा देंगे। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का अंतर चौबीस है, एच सी एफ बारह है, इस प्रकार की संख्याओं के कितने जोड़े संभव है? तो जब भी ऐसा संख्या मिले तो क्या करना है, संख्या मान लिए बारह ए और बारह बी, क्यों मान लिए बारह ए, क्योंकि हमारा एच सी एफ बारह है। फिर दोनों का अंतर चौबीस, तो इस तरह से अंतर घटा करके लास्ट में ए माइनस बी टू आ गया। तो अब आगे देखिए, संख्या जिनका अंतर दो हो क्या क्या मिलेगा हमको, तीन एक, चार दो, पाँच तीन, इस तरह छः चार, फिर सात पाँच, इस तरह अनंत तक मिलते जाएगा। तो ये इसमें इसका आंसर होगा, यहाँ पे हमको दिया गया है इस प्रकार की संख्याओं के कितने जोड़े संभव है, तो इस प्रकार की संख्याओं के अनंत जोड़े पाए जाएंगे। ठीक है, देख लीजिएगा। इसी टाइप में एक तरह का और आता है कि दो संख्याओं का एच सी एफ सोलह, दो संख्याओं का एच सी एफ सोलह है और गुणनफल इकहत्तर सौ अड़सठ है, तो इसके कितने जोड़े हैं, मतलब इसमें योगफल पे, अंतर पे, गुणनफल पे क्वेश्चन मिलते हैं। तो कोई भी टाइप का भी क्वेश्चन हो तो घबराना नहीं है, एकदम नॉर्मल दिमाग लगाना है। एच सी एफ सोलह है तो संख्या वही सोलह है, सोलह भी हो गया, दोनों का गुणनफल है इकहत्तर सौ अड़सठ, तो ए गुना बी कर दिए ट्वेंटी एट, अट्ठाईस हो गया। तो संख्या का जोड़ा आप देखना है जिसका गुणनफल अट्ठाईस हो, तो क्या क्या होगा, एक अट्ठाईस, दो चौदह, चार सात। फिर इसमें देखना है किसका एच सी एफ एक है, तो एक अट्ठाईस का एच सी एफ एक होगा, दो चौदह का एच सी एफ दो होगा, चार सात का एच सी एफ एक होगा। तो इसलिए इस संख्या का जोड़ा जिसका गुणनफल अट्ठाईस है तो हमको इसका एच सी एफ वाला दो गो पेयर मिला, तो इसका अभिष्ट संख्या दो गो पेयर है। इसमें क्वेश्चन के लास्ट में देखिए कितने जोड़े संभव है, संख्या नहीं पूछ रहा है, कितने जोड़े संभव है, तो दो जोड़े संभव है। टाइप फाइव, टाइप फाइव है, ये क्या देखना है, जिसमें क्वेश्चन इस टाइप का आपको मिलेगा पॉइंट में, जैसे one point zero eight, zero point three six और जीरो पॉइंट नाइन। थोड़ा इसमें तो खाली ध्यान देना है। इसका जी GCD निकालना है, GCD मतलब HCF ही होता है, तो GCD बराबर निकालना है, HCF निकालना है तो क्या करेंगे, वन पॉइंट जीरो एट और जीरो पॉइंट थ्री सिक्स और जीरो पॉइंट नाइन जो है ना, इसमें कुछ नहीं करना। इस क्वेश्चन में हमेशा ही देखना है, दशमलव के बाद दो गो अंक है तो दो गो अंक, तीन गो रहेगा तो तीन गो अंक, तो दशमलव जीरो आठ है, दशमलव थ्री सिक्स है, तो पॉइंट नाइन जो है दशमलव नौ, उसको दशमलव के बाद नौ के बाद जीरो कर दिए हैं, बस अपने मन से एक जीरो डाल देना है, तो ये हो गया। इसका फिर HCF निकाल लीजिए, जीरो पॉइंट वन एट हो गया। फिर अगला है two point four, zero point three six, seven point two, इसका भी GCD निकालना है, तो सेम वही प्रोसेस किए हैं, सेवन पॉइंट टू है तो उसको सेवन पॉइंट टू जीरो कर दिए, उसका GCD निकाल दिए, जीरो पॉइंट वन टू आ गया, तो यही हमारा आंसर हो गया। तो ये हमारा मैथ का आज LCM HCF का आज पहला क्लास है। तो आप लोग को अगर अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए, ख़राब लगे वीडियो तो भी कमेंट कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कुछ ख़राब लगेगा तो हम अगले वीडियो में कोशिश करेंगे जो उसको और सुधार करेंगे और आप लोग को अच्छे से समझाएंगे। बस LCM HCF से इसी सब टाइप के क्वेश्चन एग्जाम्स में रिपीट होते हैं, चाहे Group D हो, NTPC हो, तो इसलिए एकदम हर टाइप का क्वेश्चन आपको एक ही वीडियो में मिल गया है। तो आप लोग अच्छा से इसको वीडियो को पॉज करके देखिए, जहाँ नहीं समझ में आया उसको कमेंट कीजिएगा, सर यहाँ पे हमको समझ में नहीं आया, वहाँ पे शॉर्ट हो गया, यहाँ पे ये प्रॉब्लम है, अगला वीडियो में हम उसको दूर करने का कोशिश करेंगे। चैनल अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.